किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। लगातार सोयाबीन के भाव में गिरावट आ रही है। आगामी दिनों में सोयाबीन का भाव क्या रह सकता है, किन कारणों से सोयाबीन के भाव में तेजी बन सकती है। जैसा कि इस साल लगातार सोयाबीन का भाव कई सारे रिकॉर्ड तोड़ चुका है, ऐसे में पिछले कुछ दिनों से लगातार सोयाबीन के भाव में गिरावट आ रही है। ऐसे में किसान अपने माल को स्टोर करने पर मजबूर हैं। वही कुछ किसान जो मंडी में नया सोयाबीन लेकर जा रहे हैं उनको काफ़ी कम भाव मिल रहा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोयाबीन के भाव में गिरावट क्यों आ रही है और आने वाले समय में सोयाबीन का भाव क्या रह सकता है। इस वीडियो में आपको सोयाबीन के भाव से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं पर जानकारी दी जाएगी। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको आगे भी इसी प्रकार की वीडियो देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, एक समय ऐसा था जब नया सोयाबीन लगभग दस हज़ार से ऊपर बिक गया था, लेकिन लगातार सोयाबीन के भाव में गिरावट आ रही है। अभी मंडियों में नया सोयाबीन चार हज़ार से पाँच हज़ार के मध्य बिक रहा है। वहीं सूखे मालों की बात करें, यानी कि जो पुराना सोयाबीन है वो लगभग सात से आठ हज़ार और नौ हज़ार के आसपास बिक रहा है। उसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है, लेकिन नया भाव नया सोयाबीन के भाव में गिरावट आ रही है। गिरावट के पीछे कुछ कारणों की बात करें तो मंडियों में काफ़ी नया सोयाबीन की आवक हो रही है। इसके अलावा बारिश के चलते सोयाबीन किसान पूरा गीला माल मंडी में लेकर जा रहे हैं, जिस कारण सोयाबीन का दाना भी खराब हो चुका है, इसलिए सोयाबीन का भाव किसानों को कम मिल रहा है। साथ ही नया सोयाबीन की आवक ज़्यादा होने से सोयाबीन की मांग कम हुई है और बाजार तेज़ी की बजाय मंदी की ओर बढ़ा है। आगामी दिनों में भाव की बात करें तो किसान भाइयों, अभी कुछ दिनों में सभी क्षेत्रों से सोयाबीन की फसल हार्वेस्ट होने वाली है। अगर इसी प्रकार मंदी बनी रही तो किसान सोयाबीन का स्टॉक कर सकते हैं। इसके अलावा अधिकतर किसान ऐसे हैं जो डायरेक्टली सोयाबीन को मंडी में लेकर जाने वाले हैं। लगातार जो गिरावट आ रही है, आगामी दिनों में थोड़ा इसमें सुधार हो सकता है, क्योंकि किसान भाइयों सोयाबीन का स्टॉक काफ़ी कम है। इसके अलावा इस साल लगातार बारिश के चलते कई सोयाबीन उत्पादक क्षेत्रों में सोयाबीन की फसल को काफ़ी नुकसान भी हुआ है। लगातार बारिश से फसलें हार्वेस्ट नहीं हो पाई हैं।
जिसके चलते किसान काफ़ी मुश्किल से सोयाबीन को हार्वेस्ट कर पाए हैं। वहीं बहुत से क्षेत्रों में अभी भी हार्वेस्ट सोयाबीन होना बाकी है। अगर सोयाबीन की आवक इसी प्रकार से मंडी में बनी रहती है तो यही भाव किसानों को मिल सकता है। अगर आवक कम होती है, मंडी में सूखा माल आता है, इसके अलावा आगामी दिनों में अगर सोयाबीन की डिमांड अच्छी बनी रहती है तो भाव तेज़ी की ओर बढ़ सकते हैं। वरना अगर इसी प्रकार से बाजार चलता रहा, सोयाबीन की क्वालिटी अच्छी मंडी में नहीं आती है, गीला माल अगर आता रहा, आवक ज़्यादा होती रही, तो आगामी दिनों में भी सोयाबीन का बाजार तेज़ी की बजाय मंदी की ओर बढ़ता हुआ नज़र आ सकता है। किसान भाइयों, आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपके पास कितना सोयाबीन का स्टॉक है या कितना उत्पादन आपके क्षेत्र में होगा, आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।